और इस बीच एक और बड़ी बात आपको बता दें, अजय माकन की तरफ से का गया, 14,40,000 पर 210 करोड का दंड दिया गया, ये अजय माकन की तरफ से आरोप लगा गया, अपना 285 करोड इस्तमाल नहीं कर पा रहे, बीजेपी को कभी ऐसा दंड नहीं भरना पड़ा, हमारे पास उमीदवारों को देने के पैसे तक नहीं है, हमारे पास बिज्यापन देने के पैसे नहीं है, 30 साल पुराने मुद्दे पर अब नोटिस भेजा गया, और थीसरा क्वांटम ऑफ पनिश्मेंट देखिए कि कितना बड़ा पनिश्मेंट क्या, हमारे सिरफ 0.07% पूरा 199 करोड का कैश में हमारे अपने एमपीज ने अपनी तंखा दी, उसकी वज़े से 0.07% की अनिमित्ता की वज़े से 106 प्रतिश्रत की पैनल्टी हमारे उपर लगाईगी है, 106% की, कितना 0.07% की अनिमित्ता की वज़े से 106% की पैनल्टी हम लोग की उपर लगाईगी है, ये कौन्टम है, हम लोगों ने मात्र 30 दिन लेट हम लोगों ने अपने अकाउंट सब्मिट करें यह इंकम टैक्स एक्ट मेरे पास में है इसका सेक्शन 234F यह कहता है कि सिरफ 10,000 रुपे की मैक्सिमम पेनल्टी ली जा सकती है अगर कोई व्यक्ति लेट अपना कोई भी ऑग्नाइजेशन य करोड रुपे का 210.25 करोड का लियन माक कर दिया गया 10,000 की सिरफ पेनल्टी सिरफ 0.07% का हमारा टोटल अकाउंट में से कैश के अंदर लिया गया है यह कहां काने आए 115 करोड रुपे फोर्सुली हमारे बैंक अकाउंट से इंकम टैक्स ऑफिसर ने बैंक मैनेजर्स के पास में नहीं है 115 करोड रुपया बैंक मैनेजर्स को जाकर के एक तरीके से डरा करके धमका करके इंकम टैक्स ऑफिसर ने हमारे अकाउंट से इंकम टैक्स डिपार्टमेंट और सरकार को वापस टांस्वर करा दिया मैंने बताया जैसे पिछले पांच हफ्ते से एक महीने से भी ज्यादा हम अपने पैसे जो हमारे वर्कर्स ने कटे करें वो हम इसका उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं कर पा रहे हैं यह कहां की डेमोक्रेसी है यह कहां का लुक्तंत रह गया कॉंग्रेस पार्टी आस फ्रोजन है आप सोचिए हम आश्चर छकित हैं रात भर सोते नहीं है हम में से कुछ लोग कभी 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 दो दिन तीन दिन जब सीसी की मीटिंग होती है मानने प्रधानमंत्री आते हैं चार बज़े प्रधानमंत्री यहां से जाते हैं जब ह हम दस बज़े सुबह जगते हैं तो हम देखते हैं प्रधानमंत्री के दो दो रहलियां समाप्त हो चुकी है जो देश का प्रधानमंत्री जिस देश के प्रधानमंत्री सुबह चार बज़े जा करके हम दो एक दिन में ठक जाते हैं हर दिन का रुटीन प्रधानमंत्री नर तो इस बार लगातार वार पलट वार हो रहा है बैंक खाते फ्रीज करने के खिलाफ कॉंग्रेस उतर गई तो बीजेपी ने भी जवाब दिया इससे पहले मलेका अर्जुन खरगे ने कैसे बीजेपी पर हला बोला है आपको सुनाते है देश की जनता एक आम नागरी एक देख सकता है कि बीजेपी ने चुनावी चंदा बोंड से 56 परसेंट पैसे हासिल किये है वहीं कॉंग्रेस को 11 परसेंट ही मिले है और ये वो पैसे जो बॉण्ड से बीजेपी ने लिये हैं इसके अलावा जो क्याश में इनके पास आता होगा तो कोई अकाउंट ही नहीं है आप इनके खर्चे देखिए हर तरफ इनका अड़र्टाइसमेंट लगा है और अड़र्टाइसमेंट में भी मोनापली बना ली है प्रिंट मेडिया हो टीवी हो और सोशल मेडिया हो इनका बहुत डॉमिनेशन है लेकिन इतने पैसे एक पार्टी जमा कर सकती है हिंदुस्तान के सत्तर साल के डिमोकर्टिक व्योस्ता में ऐसा को ही नहीं किया यह पहली बार यह सरकार अनेक ढंग से पैसे आज उठा रही है और इनके फाइस स्टार आफिसे से बड़े बड़े हर जगे आप देखिए और चार चार फांच पांच फ्लाइट एक एक मीटिंग को जाते हैं और उनके पीछे और दो चार जाते हैं एक एक मीटिंग का इतना खर्च होता है तो शाहिद ही कोई पार्टी अपोजिशन पार्टी उसका 10 परसंट भी नहीं कर सकती मुखाबला झाला झाला झाला